हिमाचल के सबसे बड़े हवाई अड़े के बिस्तार के मुद्धे पर कांगड़ा भी दिल्ली के शाहिन बाग में तब्दील होता नजर आ रहा है हिमाचल के सबसे बड़े हवाई अड़े के बिस्तार के मुद्धे पर कांगड़ा भी दिल्ली के शाहिन बाग में तब्दील होता नजर आ रहा है यहां क्या औरते क्या बच्चे युवा नाजवान और क्या बुजर्ग सब बिस्तापन की डर से कांगड़ा एरपोर्ट की खिलावत में एक जुट हो चुके हैं बाकाइदा इसके लिए गंटों सडके जाम की जा रही हैं कई मरतवा पर्ठान कोट कांगड़ा मंटी हाईवे को जाम किया जा चुका है बूख हरताले भी हो चुकी हैं कांगड़ा के विधायब पवन काजल खुद इन परदर्शन कारीयों की अगवाई कर चुके हैं और सरकार से एरपोर्ट के विजदार पुर ष्ठिती साफ करने की मांग कर रहे हैं इतना ही नहीं अब की बार एरपोर्ट के पास रहने वाले लोगों ने सरकार के खिलाप लंबा और बड़ा अंदोलन करने की चेताबनी तक दे रखी है जिसमें अगर कानून का उलंगन होता है तो उसे भी सरकार के माथे मरने की तैयरियां की जा चुकी है देरसल सरकार कांगरा एरपोर्ट के कई तोर तरीकों से बिस्तरित करना चाहती है फिलहाल इसकी लंबाई सारे 1400 के करीब है जोकी अब इसे 3,110 मीटर लंबा करने का फैसला किया गया है जूंकि परदेश बर में एक मातर कांगरा ही एक ऐसी जगा है जहां एरपोर्ट के विस्तार की संबाबनाएं प्रवल है इसके साथ ही कांगरा की सीमा पंजाब के पठान कोट एरवेस और जम्मू एरवेस से बेध ही नस्दिक है शुरक्षा की लिहाज से केंदर का शुरक्षा मंतरालियावी इस एरपोर्ट को हर नजर से अपने लिए शुरक्षित मानता है और इसका बिस्तार करवाना चाहता है इन लोगों की माने तो पौंक डैन के दोरान भी उनका विस्तापन हुआ फिर एरपोर्ट के निर्माण के दोरान फिर दूसरी बार विस्तापित हुए अब तीसरी बार उन्हें यहां से निकालने की योजना बरक्रार है जो अब वो अपने विस्तापन की सही जगा सुनिशित ना हो जाने पर बिलकुल मंजूर नहीं करेंगे बाकाइदा मुख्यों मंतरी जैराम ठाकुर से मिलकर उन्होंने इस बाबत अपनी मंसा विज़ाहिर कर दी है फिलहाल इस मुद्धे पर अब कांगरा की दोनों पार्टियों की लीडर्स्टिप जहां लोगों को समर्थिन करके अपने बू अच्छी जगह देखी जाए जैसे हमें उसी जगह से उजाड रहे हैं वैसी जगह हमें दी जाए पानी की सुब्धा स्कूल की सुब्धा ऑस्पिटल की जुआ और जो मारी बाकी जमीने बची हैं जो मारी जमीने बची हैं उसको भी बाद में हम कबर कर पाएं हाँ उन्हा ने वराशन दिया है कि ये बनेगा प्रंतु हम किसानों और जिम्दा किसानों और गाम बासियों से ठीक डंग से बात करेंगे जुरूरत पड़ेगी तो धन्यावाइब बनने के लिए नहीं है पर जो बोला है वो ठीक ही है देशीत के बनना है तो जुरूरी है सर मारी इपाल डिमान बिए ऑप और जो बिस्तार कर경 अब यहाई प्रणार को बिस्तार में दीक है हमारी जानता बहुत ही आहत है हमारे मानने मुख्तर मोंत्री महते से ये निवेदर है कि इसका बिस्तार को रोका जाए कारेकर में एक बार फिर बक्त तोला चोड़ी सप्राइब काई मनते हैं पर एक के बाद